हेलो नमस्टे वेलकम टू माई चैनल जोतिका की रसोई आज हम बनाएंगे ब्रेट पकोरा ब्रेट पकोरा सुभी को पसंद आता है और बनाना बहुत इजी है मैंने पहले भी ये रेसिपी सेयर कर सुक्यूं आज फिर से रेसिपी सेयर कर रही हूं सबसे पहले हमने एक बोल म दिया है बजन में 250 ग्राम है और यह दाल दिया मैंने स्वाद अनुसार नमक कलर के लिए हल्दी और थोड़ा सा रेट चिली बॉब आभी दाल देंगे थोड़ा सा धनिया धनिया मैंने काटके दाला है और थोड़े थोड़े पानी दालके हम बैटर बना लेंगे पोरिंग कंसिस्टेंसी वाला बैटर बनाएंगे ध्यान रहे घुठली ना बना बना बैटर हमने रेस्ट पे रख दिया है और फोर मेडियम साइज का आलू ले लेंगे स्टाफिंग के लिए आलू बॉइल करके लिए है इसमें डाल देंगे लाल मर्स पाउडर और जीरा 50 बाओडर 1ौ और आमचूर पाउडर या चाट मचालडा लाल कgreg prospect रस चकते हुं चटपटा बना इससे और इसके बाद में इसमें मिला रही हूं हरिमिर्स ये दू हरिमिर्स काटके डाल कि अपने पसंनके अनुसार बना रही हूं यह नमक, स्वाधनुसार और यह हराधनिया काटके डाला है मैंने और सारे इंग्रीडियन को मिक्स करके मैस कर लेंगे हम लेंगे ब्रेट के स्लाइस एक स्लाइस लेके इसके उपर लगा देंगे हम आलू का जो मिक्सर स्टाफिंग ट्यार किया था स्टाफिंग को इस तरह से स्प्रेड कर देंगे आप साहो तो इसमें हरा धन्य की चत्नी टमेटो केचुप के साथ भी लगा सकते हो और उपर इस तरह से ब्रेड लगा देंगे और हमारा ब्रेड तियार हो गया हमने ब्रेड पकोरा फ्राइ करने के लिए ट्राइंगल सेथ में काट लिया है अभी बैटर में दीप करके फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए ओयल गरम कर लिया है और बैटर में अभी ब्रेड को दीप करेंगे अच्छे से लपेट ये देखें, लपेतने के बाद इसमें मिध्धम गरम तेल में हम दाल देगे और। ब्रेट पकोडा को टलने के लिए फ्लेम हमेशा मीडियम कर रखें और इन्हें हम अलतने पलतने अच्छे से गोल्डन कलर आने टक हम फ्राइ कर लेंगे, बरीहा से फ्राइ करेंगे और फ्राई होने के बाद हम इनको निकाल लेंगे, ये दिखिए, इसी तरह हम सारे ब्रेट पकोरा टॉल के तयार कर लेंगे, ये खाने के लिए बहुत ही तेस्टी है, आप इस इन्हे टोमेटो केचप, हरे धन्यागी, चटनी के साथ परूशिए, आपको बहुत पसंद आए चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले